नरेगा योजना बनाई इसलिए गई है कि लोगों के द्वारा जब लेबर की श्रम की डिमांड की जाती है तो हम लोगों को वहीं उसी गाँव में काम अवेलेबल करा पाएँ। और जिस तरह की परिस्थितियाँ थी, कोविड का लॉकडाउन भी था, कोविड की वजह से लोगों की आजीविका भी हैम्पर हुई थी और खरीफ 2078 जो संवत था 2021 खरीफ में हमारे यहाँ पे खराबा भी बहुत हुआ था। 94 परसेंट गाँव में फसल खराबा हुआ था, एक लंबा ड्राई स्पेल था, बारिश नहीं हुई थी। तो लोगों में काम के रोज़गार को लेकर मांग भी काफ़ी थी और जैसा एक्ट कहता है हमें उनको काम प्रोवाइड करना था। हमने इसमें सघन ये ध्यान रखा, अभियान चला के कि कहीं भी काम ख़त्म नहीं हो, इनफ काम सैंक्शन रहें ताकि कई कोई भी लेबर के द्वारा काम मांगा जाए तो उसको काम प्रोवाइड किया जा सके और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सौ सौ दिन का जो रोज़गार है वो पूरा करें। इसी क्रम में हमें ये द्वितीय रैंक मिला है पूरे सीईओ जिला परिषद और जो उनकी टीम है बीडीओज़ की, उनका इसमें पूरा योगदान रहा है। काम सैंक्शन करने को लेकर हमने जो वाटर कंजर्वेशन के काम हैं वो इसमें लिए। लगातार बीडीओ से जब रिव्यू करते थे तो कम्युनिटी के काम भी हमने इंडिविजुअल के अलावा लिए ताकि कम्युनिटी वर्क्स पे ज़्यादा लेबर को एंगेज किया जा सके। वाटर कंजर्वेशन का इसमें स्पेशली ध्यान रखा। इसके अलावा ग्रेवल रोड है या नाड़ी तालाब की या जो टाँके जो होते हैं उन स्ट्रक्चर्स का काम है, मेड़बंदी का काम है। तो कम्युनिटी और इंडिविजुअल वर्क्स दोनों लिए हमने और नेचुरल रिसोर्स मैनेजमेंट के वर्क्स भी लिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लेबर को हम एम्प्लॉय कर सकें और हम कुछ टेंजिबल एसेट्स भी बना सकें।
सर एक सबसे बड़ी इसमें देखा गया है कि जो मजदूरी का रेशियो है दो सौ ग्यारह रुपये जो प्रदेश में सबसे अधिक है बाड़मेर और दूसरा सबसे महत्वपूर्ण इसमें जो पॉइंट दिखाया कि रोजगार सृजन करने में पूरे इंडिया में राजस्थान में और इंडिया में बाड़मेर सबसे प्रथम स्थान पर।
जैसा मैंने आपको बताया कि जैसा एक्ट की मंशा है और एक्ट में दिया हुआ है कि अगर कोई काम को डिमांड करता है तो अगर उसका जॉब कार्ड है और काम को डिमांड करता है तो हमें उसको काम देना पड़ेगा। तो उसके लिए हमारी तैयारी ये होनी चाहिए क्योंकि हम देख रहे थे कि यहाँ एडवर्सिटी थी, यहाँ पे ड्रॉट भी था, यहाँ सूखा भी पड़ा था। कोविड लॉकडाउन की वजह से और उसकी वजह से जो लोग माइग्रेट करते हैं, बाहर जाते हैं, काम धंधा करते हैं, वो लोग भी नहीं कर पा रहे थे और यहाँ पे भी उनकी आजीविका हिट हुई थी। तो हमें उम्मीद थी कि इस बार लोग काम ज़्यादा मांगेंगे, तो हमने काम उसी हिसाब से सैंक्शन करके रखे। हमने पंचायतों से प्रपोजल मंगवा के जो उनके एक्शन प्लान में वर्क्स थे उनको मंगवा के और पहले से ही इनफ काम हमने सैंक्शन करके रखे ताकि कोई काम की कमी नहीं पड़े और उसमें फिर ज़्यादा से ज़्यादा लेबर को डिप्लॉय किया गया। इसी वजह से हम लोग ये पूरी टीम की जो मेहनत है उसकी वजह से ये रैंक ले पाए।
सर इसी पायदान पर बरकरार रहने के लिए टीम को किस प्रकार से निर्देशित किया जाएगा ताकि और लोगों को फ़ायदा मिल सके?
हमारा तो प्रयास यही रहेगा कि जो भी एक भी व्यक्ति काम अगर डिमांड करता है तो उसको काम दिया जाए और उससे कोई टेंजिबल एसेट्स क्रिएट हों। मतलब जो भी काम किया जा रहा है उसे गाँव में लॉन्ग टर्म में कोई एसेट क्रिएट हो, ये हमारा हमेशा मोटिव रहता है। और क्योंकि पानी की यहाँ कमी रहती है तो पानी के, के संरक्षण को और कंजर्वेशन को लेकर कोई काम अगर हम लेते हैं तो उसका अच्छा इम्पैक्ट भी होता है। उसी की वजह से आप देख पा रहे हैं कि नहरबंदी हो या पानी के सूखा पड़ने के बावजूद भी लोग अपने टाँकों में पानी होने की वजह से काफ़ी समय उससे निकाल लेते हैं।